की, जो कि काफ़ी भूतिया जगह मानी जाती है, क्योंकि जो यहाँ के स्थानीय लोग हैं उनके द्वारा कई बार ये बताया गया है कि जो ये भूतिया जगह है ये एक ऐसी गुप्त जगह है जहाँ पर बहुत ही कम लोग रात को यहाँ पर इस तरीके की आवाज़ आती
जमाली रात भी
ये वही कब्र है जहाँ से रात को आवाजें आती हैं।
है। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। मैं हूँ आपका दिल्ली की ऐसी जगह आए हैं जहाँ पर बहुत ही कम लोग आते हैं और बहुत ही कम लोग इस जगह के बारे में जानते हैं।
आज हम दोस्त
आपने कई ऐतिहासिक इमारतें देखी होंगी, चाहे कुतुब मीनार हो या फिर इंडिया गेट हो या फिर बात करें हुमायूं टॉम्ब, लेकिन जो ये जगह है ये एक ऐसी गुप्त जगह है जहां पर बहुत ही कम लोग आते हैं। यानी कि आज हम बात कर रहे हैं महरौली में स्थित jamali Kamali कमाली के अंदर चलते हैं और जैसे ही आप अंदर इसमें प्रवेश करेंगे, देखिए यहाँ पर किस तरीके से जो भारतीय पुरातत्व विभाग है उसने एक बोर्ड लगाया है, इसके बारे में जानकारी, इमारत है कब बनी थी और किस लिए बनी थी।
जमाली देने के लिए।
तो सीधा चलते हैं इसके अंदर और आपको इसकी अंदर से आकृतियां दिखाते हैं किस तरीके से ये किला अंदर से बनाया गया है। देखिए, जैसे ही आप jamali Kamali में प्रवेश करेंगे तो सबसे पहले आर्कियोलॉजिकल का बोर्ड आपको दिखेगा, हिंदी में भी आपको दिखेगा और उसके बाद इंग्लिश में भी एक बोर्ड लगाया हुआ है और इस मस्जिद और मकबरे के बारे में बताया गया है कि कब इसका निर्माण करवाया गया था और इसका इतिहास के बारे में आपको इस बोर्ड पर कुछ जानकारियाँ ज़रूर देखने को मिलेगी। वहीं अब बात करते हैं हम jamali Kamali मकबरे और मस्जिद की। jamali Kamali masjid आज दिल्ली में महरौली क्षेत्र में स्थित है, जिसे पहली बार पंद्रह सौ अट्ठाईस और उनतीस के वर्षों के दौरान बनाया गया था, जिसमें दक्षिण प्रवेश है। यह संगमरमर के अलंकरणों के साथ लाल बलुआ पत्थर में बनाया गया है। यह भारत में मुगल मस्जिद वास्तुकला के डिजाइन में अग्रदूत होने का दावा किया जाता है। एक बड़े प्रांगण के सामने वाले प्रार्थना कक्ष में पांच मेहराब हैं, जिसमें केंद्रीय मेहराब केवल एक गुंबद है। मेहराब का आकार केंद्रीय मेहराब की ओर बढ़ता है, जो सुंदर अलंकरण से अलंकृत पांच मेहराबों में सबसे बड़ा है। आपको बता दें कि इस मकबरे में पांच द्वार हैं, जिसमें बीच में एक मुख्य द्वार है जिसके ऊपर एक गुंबद है। और जो आप ये तस्वीर देख रहे हैं, ये भारतीय पुरातत्व विभाग ने इसमें ताला लगा रखा है, यानी किसी पर्यटक है उनका प्रवेश यहाँ पर निषेध है, क्योंकि यहाँ पर जो ये जिसका मकबरा है जमाली और कमाली की यहाँ पर कब्रें हैं और इस स्थान पर अन्य और कई कब्रें हैं जो उनके रिश्तेदारों की कब्रें हैं। और इस स्थान को भारतीय पुरातत्व विभाग ने संरक्षित कर रखा है और जो पर्यटक यहाँ पर घूमने आते हैं उनके लिए यहाँ पर निषेध है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर ताला भी लगाया हुआ है। मेहराब के स्प्रंडल को पदक और अलंकरण से सजाया गया है। फ्लूटेड पायलट्स केंद्रीय मेहराब को उत्कृष्ट रूप से सजाते हैं। पश्चिम में प्रार्थना की दीवार में मेहराब के निशान हैं। नीचे और दीवारों को कुछ ज़्यादा सजाया गया है। आप देख सकते हैं ये किस तरीके से एक गुप्त रास्ता है जिसको पहले के युग में बनाया गया था, लेकिन अब इसको बंद कर दिया गया है। और आप देख सकते हैं किस तरीके से इस मकबरे की बनावट है और गुंबद को किस तरीके से सजाया गया है। और अभी में आप देख सकते हैं किस तरीके से इसके प्लास्टर है जो अब टूटकर नीचे गिर चुका है। कहीं ना कहीं उस वक्त में कितना आलीशान और सुंदर दिखाई प्रतीत होता होगा। और आपको बता दें कि jamali Kamali ka makbara एक सपाट छत के साथ सात पॉइंट छः मीटर पच्चीस फीट वर्गाकार संरचना का है। और आप देख सकते हैं किस तरीके से इसका डिजाइन बनाया हुआ है, काफ़ी अद्भुत और काफ़ी जो ये jamali Kamali ka makbara है काफ़ी आनंद और काफ़ी सुनसान जगह पर है। और पर्यटक काफ़ी संख्या में यहाँ पर नहीं आते क्योंकि पर्यटकों को इस स्थान के बारे में अत्यधिक पता नहीं है और ना ही इसके बारे में ज़्यादा दिखाया हुआ है। आप देख सकते हैं किस तरीके की इसकी बनावट है। और ये देखिए, पुराने दौर में जब बिजली नहीं हुआ करती थी तो उनके लिए एक जो वेंटिलेशन है उनके लिए एक जगह रखी जाती थी जिसमें कि मसाल और जो लालटेन है उसको रखा जाता था ताकि किले में या मकबरे में रोशनी अच्छे से आ सके। और आप देख सकते हैं किस तरीके से इसकी बनावट अद्भुत कला का दृश्य दिखाती है। और ये देखिए, ये जो रास्ता जाता है काफ़ी सकरा है, यहाँ पर यहाँ से जाने में काफ़ी कठिनाई भी हुई है, लेकिन आप देख सकते हैं किस तरीके से इसका निर्माण करवाया होगा उस वक्त। और आप देख सकते हैं कितना अद्भुत ये नज़ारा हम आपको दिखाएंगे। देखिए ऊपर से अभी भी प्लस्तर जो है वो हट चुका है, पत्थर हैं जो दिखने लगे हैं कहीं ना कहीं, लेकिन काफ़ी अच्छा देखने में प्रतीत होता है। और आप देख सकते हैं ये जो दरवाज़ा है या खिड़की है, ये जो किला है मकबरा है, इसके पीछे का दृश्य दिखाता है। आप देख सकते हैं तस्वीरों में किस तरीके से जो पीछे का, जो मकबरे का पीछे का हिस्सा है, यहाँ से कितना अच्छा अनुभव होता है और कितना अच्छा यहाँ से देखने में लग रहा है। आप देख सकते हैं किस तरीके से, देखिए पीछे का पूरा हम आपको दिखा रहे हैं किस तरीके का बना हुआ है। और देखिए किस तरीके से काफ़ी शानदार तरीके से इसको बनाया गया है। और आपको बता दें कि इसे कुछ कुरानिक शिलालेखों के साथ लाल और नीचे रंग में चित्रित किया गया है और दीवारों को जमाली की कविताओं के साथ खुदा हुआ रंगीन टाइलों से सजाया गया है। मकबरे की सजावट को एक गहना बॉक्स में कदम रखने की छाप देने के रूप में वर्णित किया गया है। और हम इस किले के बाहर जाके आपको इसके बारे में दिखाते हैं। चलिए चलते हैं।
जमाली कौन थे और कमाली कौन थे? देखिए, जमाली जो है ये सूफी संत हुआ करते थे, जो कि जो बाबर हैं, जो मुग़लों के ज़माने में कवि हुआ करते थे, जो कि इनके दरबार में कवि हुआ करते थे। तो कहीं ना कहीं जो जमाली है उनकी पंद्रह सौ छत्तीस में मृत्यु होने के बाद जो बाबर बाबर का शासनकाल ख़त्म हो गया था, लेकिन उसके बाद जैसे ही जो हुमायूं थे, उनके जो पुत्र थे हुमायूं, कहीं ना कहीं हुमायूं ने इसका पूरा निर्माण करवाया और पंद्रह सौ छत्तीस में इसका पूरा निर्माण तब हुआ था, तब जब जमाली की मृत्यु हो गई थी। और आपको बता दें, जमाली तो मैंने नाम ले लिया, आखिरकार ये कमाली कौन थे? कमाली, देखिए कमाली हजरत जो जमाली हैं उनके दोस्त थे। तो कहीं ना कहीं जो पंद्रह सौ छत्तीस में जिनकी कब्र, जमाली की कब्र इसमें बनाई गई थी, तो जो कमाली थे उनके दोस्त, उनकी भी कब्र उनके पास में बनाई गई थी, यानी कि उनके समीप बनाई गई थी। इसलिए इस किले को jamali Kamali कहा जाता है। और आपको बता दूं, जो ये jamali Kamali किला है, इसके बारे में, मकबरे के बारे में ये स्थानीय लोगों के द्वारा कहा जाता है कि जो जमाली आज भी रात के समय यहाँ पर कवि जिस तरीके से अपना सम्मेलन करते थे उस तरीके की आवाज़ें आती हैं।
हुआ करते कमाली
और ये भी कहा जाता है कि जिन है, जिन्नात होते हैं, वो यहाँ पर इबादत से जमाली पहले के दौर में जब पंद्रह सौ अट्ठाईस में इबादत किया करते थे, उसी तरीके से आज भी रात को यहाँ पर इस तरीके की आवाज़ आती हैं।
जिस तरीके करते
आपको बता दूं कि ये मकबरा काफ़ी दायरे में फैला हुआ है और आपको मैं अपने राइट साइड दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, इधर बलबन का मकबरा भी है और यहाँ पर कई सारी कब्रें भी हैं। आपको बता दूं, कुली खां का मकबरा भी यहीं पर। jamali Kamali का जो मकबरा है, इसके बारे में कई सारी भ्रांतियां लोगों के द्वारा बनाई जाती हैं। और ये भी कहा जाता है कि जो jamali Kamali है, लोग यहाँ पर इसलिए नहीं आते क्योंकि इसको काफ़ी ज़्यादा हॉन्टेड प्लेस कहा जाता है। यानी कि आप समझ सकते हैं, मेरे पीछे आपको दिखाना चाहूँगा किस तरीके से यहाँ पर जंगलात हुए पड़े हैं, जंगल बिल्कुल बना हुआ है। लोग यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा कम आते हैं। अब मैं आपको बता दूं कि लोगों को पता भी नहीं है कि ये जो jamali Kamali है ये कहाँ पर है और इसके बारे में लोगों को ज़्यादा कुछ नॉलेज भी नहीं है। तो
देखिए, ये था jamali Kamali masjid और मकबरे का इतिहास। यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। वहीं आपको बता दें कि यदि यहाँ पर किसी को घूमने आना है तो वो सड़क परिवहन से आ सकता है। इंदिरा गांधी एयरपोर्ट से अट्ठारह किलोमीटर की दूरी पड़ती है। वहीं आपको बता दें कि यदि कोई बस से आना चाहता है तो बस से भी आ सकता है। वहीं नियरेस्ट जो मेट्रो स्टेशन है वो कुतुब मीनार मेट्रो स्टेशन पड़ेगा।
Academic, academic,